चैनल में आपका स्वागत है जैसा कि हम RRB लोको पाइलट उसके बाद ग्रूप D NTPC से रिलेटर सभी अनसाल में जो क्विश्चन आये तो उसको यहां पे साल्व करेंगे बस आप बने रही है बाकी आपका काम है माइंडिया चैनल के साथ प्रापर रूप से लगे रहने का तो जैसा कि यहां दिया है गहनत्त का CGS मात्रक है तो गहनत्त का CGS मात्रक ग्राम सेंटीमीटर Q है तो जो कि यहां पे दिया हुगा है तो गहनत्त का CGS मात्रक ग्राम सेंटीमीटर Q A आप्शन B आप्शन इस ग्राम सेंटीमीटर इसक्वार C ग्राम मीटर इसक्वार D की ग तो ग्राम सेंटीमीटर क्यूं है उसके बाद इसका इस्प्लानेशन देखें हैं हम जानते हैं कि घनत द्रभ्यमान और आवेक के अनुपाद को व्यक्त करता है अर्थात घनत पराव द्रभ्यमान अपान आयतन अता द्रभ्यमान का CGS मात्रक ग्राम आयतन के CGS मात्रक सेंटीमीटर क्यूं पर यूप सुत्र में रखने पर घनत का CGS मात्रक ग्राम सेंटीमीटर क्यूं होगा तो बनेर यह माइंडिया के साथ माइंडिया चैनल प्रफर रूप से आपके साथ लगा हुआ है उसके बाद और आगे आएंगे तो संबेग का बीमी सुत्र है तो M L T घाते माइनस वन तो संबेग का बीमी सुत्र M L T घाते माइनस वन जो की उबर तो A मत मारीएगा C मत मारीएगा D मत मारीएगा M L T G A T M A N सही है तो जो सही है तो उसको हम सही दिखाएंगे इसके बाद किसी M द्रवेमान के वस्तू का बेग भी हो तो उस वस्तू का समबेग M भी द्वारा ब्यक तो होता है अर्थात समबेग बराबस द्रवेमान गुडे बेग अतादर विमान की विमा याम तथा बेग M L T G A T M A N उपर युग सुत्र में रखने पर समबेग का बीमी सुत्र M L T G A T M A N होगा उतके बाद और आगे आएंगे तो जो की दिया हुआ तो आनसाल में जो किश्चन आये है तुमां इंडिया चनल उसी को आपके साथ प्रापर रूप से यहां पर डिसकस करेगा तो इसके बाद समबेग का वही इकाई है जो की आवेग का तो आवेग का तो बाल आघूड मत मारिएगा बल्यूग मत मारिएगा तो आवेग मारिएगा तो इसके बाद समबेग के मात्रक समान होते हैं समबेग का मत्रक यहां पर योकी इस्प्लानेशन में पुड़ा दिया हुआ है तो समबेग का मत्रक की ग्रा मीटर पर सेकेंड आवेग बराबर बल्यूड गूड़े समाई उसके बाद रब्यमान गूड़े तोरड गूड़े समाई उसके बाद आवेग का मत्रक की ग्रा म मिटर पर सेकेंड तो यहां पर दिया है अता संब आवे का मतर कि ग्राम मीटर पर सेकेंड है इसके बाद ए निशीता के सिध्धान के अंसार डेल्टा एक्स इसके बाद डेल्टा पी जो की ये है डो ये जो इसके बाद एक बोल्ट के बराबर है तो एक बोल्ट के बराबर क्या है जो कि सही है तो एक बोल्ट के बराबर है तो एक जूल कुलाम जो कि सही है तो उसके बाद यहां पर इसका इस्प्लानेशन तो एक जूल पर कुलाम तो किसी परिपत में एक कुलाम आवेश को प्रवावी तेहतु खर्च की गई जूल को एक बोल्ट करते हैं अता बोल्ट एक जूल पर कुलाम है उसके बाद और आगे आएंगे तो उर्जा क्या है उर्जा कारे करने की छंपता है तो इस फर्टे तो हुआ है थो यहां पर दिख करें तो हम अकेले है निया यहां पर दिख कर रहे हैं तो यहां पर उर्जा का की की माय है तो एम एल टी घाते टू टी घाते माइनस टू तो यहां पर जो की यहां पर दिया है तो देट इस करेक्ट एंस्वर तो करेक्ट अके लिए तो जो की सही है तो फिर यहां पर और किया गया का परसपर संबंदित रातियां अर्थात अर्था की तुल होती है तो इस समात्रा अत्वा भीमाए भी समानतों का अर्थ बल्गुडे विस्थापन अत नहां पर कार का भीमी सुद बल्गुडे विस्थापन उसके बाद 3 गरत्थ माइनस टू तो फिर्ट इस करेक्ट एंसर सब सभी है वस आप बने रही है तो यहां पर उर्जा का यह सही यह वह सही है तो दूरी का मत रख है तो उसके बाद प्रकास वर्स बड़ा खर गोल की दूरी मात रख है प्रकास द्वारा मिरवात में एक वर्ष में प्रकास वर्ष कलाती, एक प्रकास वर्ष वर्ष 9.46, 9.46 गुड़े दर्गाते 15 मीटर, तो this is correct answer, तो बल का SI मात्रक न्यूटन है, जो कि यहां पर दिया हुआ है, तो उसके बाद और आए गए आएंगे, तो बल का SI मात्रक न्यूटन है, एक न्यूटन बल वह है, जो कि गराख के वस्तु पे एक मीटर के तोलर से उस्पन कर देता है, तो उसके वांडर वाल एक्वेशन जो कि यहां पर दिया हुआ है, तो वांडर वाल एक्वेशन P प्लस दाविकलन सते हैं तो यहां तो हहां पर दाप को उध्य करते हैं तो यहां पर क्योंकि समान भौतिक रासियों में जो जोड़ा जा सकता है अर्थात यह दाप इंटु भी इसकोर के बाद यहां पर आजतन जो है भी तो यह भी दाप बराबर और यह वराबर दाब आजतन का इसकोर तो ओबराग एक अब टू टी गाते मैनेस टू कि उसके बाद और आगे आएंगे तो यहां पर फिप्टी टू नंबर का जो कुश्चन है तो उसको अमसाल करेंगे अंतराश्टी मापन प्रडाली में केल्विन किसकी इकाई है तो ताप मान की तो द्रब्यमान मत मारिएगा द्रब्यमान के भार के विद्दू धरा एंपिय इसके पद वाई-उ तो पाउन समद्द हो जाएगा तो उसके बाद और आगे आगे तो यह साई प्रडाली में केल्विन ताप मान की इकाई है केल्विन एक उसमा गत्टी परम ताप इकाई है सुन्यांक बिंदू परम सुन निकल लाते है या जीरो डिगरी केल्विन के र केल्विन माइनस दू तो 173.16 डिगरी सेल्टी गेरेट तो अबर आल यहां पर निकल के आ जाएगा आता सेल्դी गेरीट में 200 लिएट जूढने परंसुलिन केल्विन प्राप्ट किया जा सकता है यहीजित इल्टी ग्रेट हो तो संगत केल्विन होगा उसे पाद के बाद के बाद सी प्लस के नाट सी नाट प्लस 273 लुट करको यहां जाता है तो ब्सक्रीन की दर को तोर गजै करते हैं वह सए नहीं दर को तॉरण कते हैं उसके बाद किसी प kalian दिया किसी पेंड या किसी गतिमान वस्तू के वेगो परियुरसन की दर को तॉरण कते है यदी किसी वस्तू का प्रारंभी वेग हो जाता है वेग परिवरेतन भी माइनस यू यू बाइट तो यहाँ पर दिया हुआ है यदि बेग मीटर पर सेकेंड में हो तो तो एक मीटर पर सेकेंड स्कॉयर होगा उसके बाद दो वेक्टर सदीर जिसका मां अलग है तो यहाँ पर उनकी परडामी सुन नहीं हो सकते तो क्योंकि जो कि दो बेक्टर हो तो जिसमें बेक्टर उसे करते हैं जिसमें डाइमेंसन हो तो यह सब जो की है तो उसका परडामी लेकिन सुनने नहीं हो तो फिर यहां पर क्योंकि परडामी चलते-चलते सुनने नहीं हो तो दो बेक्टर जिसक प्लडाउन तो दिशा हो तो मतलब थोड़ा सा यहां पर करेक्शन कर ले जेगा तो उसके बाद 1000 वाट बराबर होता है तो 1.341 अस सकती के तो 1000 वाट बराबर होता है 1.341 अस सकती के उसके बाद हम जानते हैं we know that 746 वाट बराबर एक अस सकती यहां पर 1000 वाट निकल के आ जाएगा तो फिर जो है तो फिर यहां पर उसके बाद बेव परिवतन की दर को पुरा हमने जानत फिर 1000 वाट बराबर इतना अपान 746 अस सकती 1.341 अस सकती तो ओवराल यहां पर निकल के आ जाएगा उसके बाद मुग्त आका की पारगम में ता डवलू बी अपान ए एम में है तो क्या है तो उसको हम जानेंगे फोर पाई गुड़ दस गाते माइनस साथ जो कि मुझभफर पूर आरार भी यहां पर मुग्त प्रकास का पारगम मुझभ नाट को प्रदसी अतब फोर पाई गुड़ दस गुड़ बेबर एमपियर होता है तो इसके बाद 57 नंबर का है तो उसको हम जानेंगे तो जूल का जे तुल्यांक निकलिक के बराबर होगा तो फोर पॉइंट टू जूल प् दिया हुआ है तो बस बने रहे है तो एक जूल का यांत्रिक तुल्यांग फोर पॉइंट टू जूल प्रति कैलोरी आप मार के आएंगे उसके बाद और अगला क्विश्चन उस्मा का यांत्रिक तुल्यांग जूल प्रति कैलोरी है तो उसके एक जूल बराबर होता दर ग गर्ग के तो जोकि यहां पर दिया है तो यह सब मत मारिेगा यह सब गलत है जो कि चुछ का यसाई मत्रग जब कि हsmat करकेय ग्रीए-घ्रल एक नूटन उनडर इत प्रकार एक और में ग्ड्र इसके बाद एक सेंटीमिटर 2 एक जूल वाह दसगाते थे फाइन में गुड़े लगाते थे detachedый सेंटीमिटर ओबर एक यूल वरह दसगातेशातों असलिकाथ यह लुंप्रकाइे निसके उसमा का यहाई यूनिट यूल जीरोकं शेंटीमिटर इन वर्स उसमा का धारिता का यासा यूनिट जूल जीरो सेंटिमीटर इनुवर्स है उसके बाद जो कि यहां पर दिया हुआ है उसके बाद किसी पिंड का तापमान एक डिगरी बढ़ाने पर जितनी उर्जा की आवसेकता होगी उसे उसमा धारिता का ते उसमा धारिता का यासा यून पुर्थी डिग्री यहां पे जब उपर ले जाएंगे यहां से डिवाइड है नीचे से उपर जबाएगा तो तो बने यह माई इंडिया साथ माई इंडिया चैनल प्रापर रूप से आपके साथ लगा हुए पराध्वनी चाल मापने के लिए प्रियुक्तिक आई है तो ना है तो यहां पर दिया तो इसका इस प्लानेशन हम देखेंगे तो जूल का यसाई मात्रक किसी और को सी जीएस में ब्रक्त करता एक जूल एक निव्टर्मीटर उसके बाद एक जूल एक डाइन सेंटी मीटर एक जूल दस गाते पांच डाइन दस गाते दूशने एक जूल का मात्रक जो की हमने व्यक्त किया थोड़ा इसे मतलब ना पिचाहेंगो यहां थोड़ी सी केम्पूटर महाता की प्रब्लब 59 थान है तो 60 पे आ गया थे तो फिर थोड़ा से केम्पूटर महाता की प्रब्लम होती है तो 60 में पराध्वनी इस चाल मापने में प्रियुक्त इकाई है तो नाठ है पराध्वनी में प्रियुक्त इकाई नाठ है तो पराध्वनी में प्रियुक्त इकाई का प्रियुक्त इकाई का प्रियुक्त किया जाता है इसके बाद निम्रीके समीकरण दोरा किसी वस्तू का बेग दिया है तो भी बराबर बी बाइट टी इसके बाद प्लस सी टी इसको प्लस डी टी क्यू तो वहराल यहां पर उपर दिये गए समीकरण में बी का बीमिस उत्र रखने पर यहां 0LT0 वहराल यह निकल के आ जाएग चासर सिट बंड़ें मां बारे इंडिये इसा उक्रापरिंटर प्र्ष आपके साथ लगा हुए है रासियां समान मत्रक वाली लैसियां जोड़ी वह घटाई जाती है अतर्व का भी या हो वद बी का मात्रक भी का मत्रक उसके बाद diferencia MB में यहां पर सेकंड तो उसके बाद तो टी चांब्रक सेकंड तो mt कट गया तौन वारल बी का बिन रितोट बाद निम्लिखेत में काउन दूसरे से भिन्न है तो बल दूसरे से भिन्न है तो गती मत मारे घनत तो मत मारिएगा तमय मत मारिएगा तो बल दूसरे से भिन्न है उसके बाद गती समय तता घनत अधित रासिया जबकि बल सदित रासिया है जो अन से भिन्न है उसके बाद प्रवारता का पधाम है तो साधीत वेक्टरों का फंगस अधीत सकेलर की प्रवारता थो प्रवारता तो साधीत वेक्टरों का यहाँ पर दिया दित फंगत को देल्टा यहां पर दिया हुआ है यहां पर भेर यह बिद करते हैं यह यह दिया अतब फंगत की प्रवार्था का परड़ां सदित फंगत होगा उस्मा संबहन गुड़ां का आयाम हम है तो अमल तो यहां पर दिया हुआ है तो बने रहे हैं तो जोकी माई इंडिया चनल प्रापर रूप से आपके साथ लगा हुआ उसमा संबहन गुड़ां का यहां यूनिट प्रती मीटर केलवे तो यहां पर यहां पर यहां पर टीए स्वाद्धी प्रिश्ट मापरी पर चपकल के प्रिष्ट होता है एक प्रकार का इसचसरिक प्रथा होगा है एक प्रिष्ट पर 65 के बाद और आगे आएंगे तो गुत्वा कर्सट के अधिन जो कि यहां पर प्राबलम है उसको डिस्कस करेंगे तो बने रही है यहां दिया किसी वस्तु को 30 मीटर से गिराने पर समय लगता है तो उस वस्तु को 30 मीटर से गिराने पर कितना समय लगेगा तो तो कैसे लगेगा तो बने रही है माइंडिया के साथ वस्तु को 30 मीटर उचाई से गिराने पर टी सेकेंड लगता है अता एच बराबर यू टी प्लस हाफ जी इंटू जी टी स्क्वाइर सेकेंड तो जो की यहां दिया हुए है तो यू यहां पर प्रारम्भिक वेग जीरो है उचाई एच बराबर थर्टी दिया हुए है उसके बाद 1 by 2 gt तो यहां पर उबराल g बराबर 60 by t square माना यहां पर 120 मीटर के उचाई से गिराने पर t1 समय लगता है तो एच बराबर ut plus half g t1 square तो मतलब यहां पर उबराल दिया ना किसी वस्तु को 30 मीटर उचाई से गिराने पर t1 समय लगता है उसको यह सब 20 मीटर के इतना समय लगेगा तो यहां पर यह बराबर ut plus half g t1 square से तो यहां पर तो इसके बाद t1 square बराबर 120 इंस्टु टी वाई जी उसके बाद 120 फिर तू तू मल्टिप्लाई वाई टू इसके बाद डिवाइड वाई 60 तो ओभराल इतना जाए उसके बाद टी वाई टू टी सेकेंड तो बने रही है माई इंडिया के साथ माई इंडिया चल अपके साथ प्रापर रूप से लगा हुआ है तो यहां पर यह गेद को निरवात में 49 मीटर पर सेकेंड चाल से उपर फेका जाता है उचितम बिंदु को पहुशने के लिए गेद द्वा उसके बाद बी बराबर जीरो तो बिवर इस घित रहां है इन जोकी बिलाज़टी यहां पर जीरो अबिरन मीटर किपा लापर दिया कि i8 मैं इसने को 15 कि पर सेकेंड की चाल तो यहां पर पता है कि यहां पर सेकंड से फेकाई प्रारंबिक वेग और अंतिम वेग यहां पर दिया है कि इस चाल से उपर फेका जाता है तो उच्टम बिंदू पर कितना समय लेगे तो अंतिम यहां पर जीरो होगा उसके बड़ टी निकालना है तो टी प्रस्णु आचक तो भी ऐसे करके इस साइड फिर यहां पर 49 फिस जी कमान 9.8 टी उसके बाद गुत्तवात वर्ट से कार्ण पर टी वाफ फोटी नाइन उसके बाद 9.8 तो ओभराल 5 एक से कंड जो के बाद और अगला प्रावलम देखेंगे तीसरा तो तीसरा प्रावलम में जो की दिया हुआ है तो तीसरे प्रावलम में जो की हम डिसकत करेंगे तो थोड़ी सी मतलब केमपूटर महासा की प्रावलम हो सकती है तो उसमें कोई दोरानेत एक मीटर हिमारत सीर्स गेद 9.9 आठ मीटर पर सेकेंड के समान तोरड से गिरा याती तीन सेकेंड पर शाथ बेग कितना होगा तो 3 सेकेंड पर शाथ बेक कितना होगा तो यहाँ पर से गती का पहला से बिवावर यूपलस जी ती तो यहाँ पर ऐसी 29.4 मिटर पर सेकेंड तो यहाँ पर दिया हुआ तो यहाँ पर रहम भी गिर है फिर से गवाड युश्ट्ट को हम आपको दिखा दे रहे हैं तो एक मीटर उचाही एक उची इमारत को सिय से नव दस्मों लवार तो ऊपर से गिरा जा रहा तो ऊपर यह आपका यह मिनार हो गया उपर से जब भेग रहे हैं तो नव दस्मों मीटर समान वे स्थोरण से गिरा याती है तो तीन सेकंड पर श्याद कितना होगा तो उपर से तो प्रारमभी यहां पे जोकी 0 है क्योंकि उपर से यहां पे दिया है तो यहां पे भी बराबर यू प्लस जी टी इसको है तो यहां पर जो की यहां पर जीरो इसके बाद 9.8 इसके बाद 3 तो भी बराबर 29 मीटर पर सेकेंड तो यहां पर फिर और आगे आएंगे तो यदि प्रित्मी का अच्छ अनन्त नहीं होता तो क्या होता तो यहां पर द्रूगों के वी शुष कहा का ताफ गरं एक समान होता तो यहां पर ली वी डहिघये देख और यहां दोनों बी द्रूगों पर दिन औरनात नहीं होता उसके बाद 2 की पह बी शमान त Olha इक समान नहीं होता दुरूगों के विश्वत्रेकार्टाप मां वियुरण एक समान होता दिनरात प्रिश्वी गति करने जबकि वित्यु परियुरत तन गति के कारण होता है उसके बाद और आगे आएंगे तो यहां पर दिया हुआ है किसी वस्तु का पलायन बेग उसका दर्दमान एम किस प्रकार निर्भर करता है यह अनुक्रमान में हो पास्ति तो एम जीरो के अजोगिए कि तो बने रहे हैं माइंडिया के साथ माइंडिया चनल आपके साथ प्रापरूप से लगा हुआ है उसके बाद यहाँ पर वापस नहीं आता है पलायन बेग कल आता है तो पलायन बेग एक दरब्यमान पर निर्भन नहीं करता है तो आर प्रित्यमी की त्रिज्या है प्रित्यमी का पलायन बेग 11.2 मीटर कीमी पर सेकेंड है तो पने रहिए माई इंडिया के साथ यहाँ पर जो कि गुत्ती त्वरण नियुंतम होगा तो प्रित्यमी के केंदर पर तो जैसा कि यहां पर रहता है ऐसा प्रॉब्लम रहता है यहां पर अगर होल कर दिया जाए यहां किसी प्रित्यमी में तो यहां पर अगर बाल डाल दिया तो तो यहां पर बाल पले गृत्ती तो रड़ खिचेगा यहां पर नीचे नीचे यहां आएगा फिर जब कि यहां तो पिर आएगा तो आएसे एसे ऐसे एसे ऐसे ऐसे वो मोक्त करता को सिक्षिती वस्टूग अपने और खिंगती है तो तो फिर यहां पर चुन्यों सीडुरा होता है और यहां यहां पर तो फिर मतलब इस साइड आएगा प्रित्मी के केंद्र पर यहां पर गुत्ती तोरड जी के मान में परिवर्तन तो प्रित्मी के सत्य पर नीचे जी का मान घटता है तो जी का मत्ता मान धुरूव पर होता है तो मतलब मैसिमाम धुरूव पर यहां पर यहां पर प्रित्मी के तो मैसिमाम जेव उसके बाद जैसे सत्य के नीचे जी का मान घटता है जी का मान मात्ताम धुरूव पर होता जी का मान निंतम विशुवर्त रेखा पर प्रित्मी के गती जी का मान कम हो जाता है उसके प्रित मतार गुत्तुतुरड जी आमान दर्म प्रिथमि पे होता है नीछे जाने पर जीज कहिता है तो आए गे कि तो माइंडियान के साथ ये चैनल आप अंध talk पर रुप से लगादने लिखित में की जगे जी कमान सरवादिक तो विशुवत रेखा पर तो विशुवत रेखा पर जो की जी कमान सबसे अधिक होगा तो जो की दिखा बताया गया है तो भोगोल आप पढ़ते होंगे तो हां से अब उसको कर सकते हैं तो G का मान विश्वत रेखा पर धुरूव पर सरवादिक प्रित्मी के त्रिज्या पर निर्भर करता है। अर्थात आंता कर्टिक प्रित्मी से सुदूर दच्चेडतम बिंदू जिस बिंदू पर धुरूव होता है बिंदू डी सही उस्तर होगा। उसके बाद यहां पर आठ्मा प्रावं यह सेकेंड लोलक को चंद्रमा से पर ले जाया था। जी का मान नव मीटर पर सेकेंड का एक बटे छे भाग लोलक का अवर्थकाल है तो फाइटी सेकेंड है। तो कैसे तो यहां पर प्रिथ्मिक आवर्थकाल T1 वारवर टू पाई अंडर रूट यहलवाई जी तो यहां पर जी का मान चंद्रमा पर उन बाई शिक्स हो जाता है तो जोकि प्रिथ्मिक एथ। जी वाइए शिक्स सेकेंड लोक का वर्तकाल तो टी वर टू पाई यह पाइए लपाइजी बैसित टू पाई यह अंडरूट दिख्स यह बाई जी तो यहां पे जो की हो जाएगा तो उसके बाद और आगे आएंगे तो एक तावर को सुन ने एक तावर से पीथमे एक ताव जमीन पर चार सेकेंड गिर जाता है तब तावर क्यों चाहिए होगी तो 80 मिटर तो इसको कैसे साल्व करेंगे इसको हम देखते हैं तो प्रारमभी एक वे एक जो है तो यहां पर यू बराबर जीरो उसके बद जी बराबर दस जब उपर से फिका जा रहा है उसके बद एस ब सब्सक्राइब करेंगे तो फिर यहां पर जीरो आ जाएगा उसके बाद यहां दो दुनी चार तो उसके बचाद दुनी आठ इसके बाद यहां पर उबराल एक टी आ जाएगा आपका तो जो कि यहां से तो यहां पर दिया है कि एक टावर को सुन गती से तो उबराल प्रारमभी वेक सुन दे दिया था तो यहां पर अगला प्राबलम पर आएंगे एक ग्राम ब्यास का अवसत गहनत ब्यास और अवस तो ड़ी पितीमी का बुत्वा कर सबद जी जी बड़ाबर फिल ग्मर उसके बहाद आज इसक्वायर उसके बाद प्रस्थ नाव सब MP2P22 जी उसके बाद आवसत गनत ड़ी ब्रार Fr दी डेस वराबर 2 प्रित्मी का घनत 2D ओवराल घनतर वराबर दरब्यमान अपाना परतन तो दरब्यमान वराबर घनतर गुड़े आतन उसके वाद प्रित्मी का आतन भी वराबर 4 बटे 3 पाई आर क्यू तो ओवराल यह हो जाएगा यहाँ पर 4 बटे 3 पाई आर क्यू तो यहाँ पर 4 बटे 3 पाई डी वाई तू क्यू उसके बाद यहाँ पर वराल इतना उसके बाद दूसरे गरह का आतन भी वराबर 4 बटे 3 पाई 2 दी वाई 2 क्यू उसके बाद 4 बटे 3 पाई डी क्यू उसके बाद 8 इंटू 4 बटे 3 पाई D Q Y 8 उसके बद 8 इसके बद 3B का आएता तो दूसरे का गुरुत्ती त्वरण यहाँ पे G-R और अबर G 8 AM अपान R स्क्वायर तो G-R और फोर G तो यहाँ पे जोकी दिया हुआ है उसके बद किसी वस्तू को चेंद्रमा पर करेबल ले जाता है तो उसका भार घढ़ जाएगा तो चंत्रमा पर ले जा तो बूकी भार घढ़ यहएगा क्यों खटेगा तो ज़ेतो निश्तन द्रेव्यमान अनब का अस्तन निर पेछ होगा अर्था द्रेव्यमान संसन होगा गुत्ती तोरड पर नेर भर करता है जो कि छांद्रमा पर गुत्ती तोर्हण का मान 1 भाई इस होता है जो कि जब प्रिस्प में घिचे गए नहीं तो मतलब जो से प्रिस्मी खीच राधा चंद्रमा उसे 1-6 होता है तो उसका भार घटे गाई 1-6 अत्या पर भाग तोन भाई चित्त होगा उसके बाद यहां पे एक वाई यू बद पीजड़ा जिसे तोता बैठा है इस्प्रिंग बैलेंस लटका जाता तोता भी तर उड़ना शुरू करता है इस्प्रिंग बैलेंस रिडिंग परवर्तित रहेगा तो जो कि यहां पे इसका इस्प्लानेशन वाई यू बद पीजड़े में बैठा तोता जिसे स्प्रिंग बैलेंस से लटका जाता है उड़ेगा तब सबसे पहले वस अपनी पंको के नीचे ले जाएगा तब वाई यू पीजड़े में फर्स पर एक समान बल डाले जिसे से गिरा जाता है तो अपनी यात्रा का अंतिम समय 24.5 मीटर लगाता है तो मिनार की उचाई होगी तो यहां पे तेरा की वहां प्रॉब्लम देखेंगे तो यहां पे दिया हुआ है तो ओवराल पूरी स्रिंक लाए यहां पे खत्म होगी पस बने रेज एक पत्थर मिनार के से गिराज अपनी यात्रा से 294 मीटर फसंट मिनार की उचाई होगी तो यहां पे 44.1 मीटर उसके बाद यहां पे उवराल इतना निकली तो घाटाने पर इतना आ जाएगा तो थोड़ा सा मनलब कर दियेगा इसको तो फिर अगन नहीं समझ में आएगा तो फिर हम लगे हु करके 44 मीटर तो यहां पे रखके आ जाएगा उसके बाद यहां पे दिया है कि जो की चादावात एक फिर्ण को दस मीटर उचाई से गिराने पर कठोर तल उचलता है संगात में उर्जा 20 कम हो जाती है अब कितनी उचाई रहेगी तो एट मीटर तो यहां पे जो की तो यहां पे केमपूटर मातर के हंगिंग प्रावलम चलूत थांक्स फर वाचिंग